तो गाइस जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं ये प्रॉब्लम हर बार हर किसी के घर में एक ना एक बार फेज जरूर कर जोगी तो आज मैं कुछ लेकर आया हूं इस प्रॉब्लम का सलुईशन चलो फटा फट दिखाता हूं क्या है ये चीज तो इस तरीके से इसका ये लॉकिंग सिस्टम है ये वाला पाइप के उपर करनेक्ट होगा बहुत ही सई चीज है मैं दिखाता हूं किस तरीके से ये आपने यहां पर आपको बस पाइप फिट करना है और उसके बाद ये इससे ये कलिप टाइट कर देनी है ताट्स एट वो एकदम सील्ड हो जाएगा और ये वाला करेक्टर जो है ये टैप पे फिक्स होगा टैप पे फिक्स करने के बाद कुछ इस तरीके से इसको आपको टाइट करना है अभी मैं इसका proper demo करके दिखा हूँ अभी मैं product आपको demo दिखा रहा हूँ कि भाई किस तरीके से product की build quality है बहुत यह amazing build quality के साथ यह product आ रहा है और two pieces का आता है single piece लेना चाहते हो वो भी मिल जाएगा बट मैंने two का order किया मुझे जरूरत दो की थी तो चलो फड़ा फट देखाता हूँ क्या है exactly यह देखो build quality कई लोग कहेंगे कि या test करके दिखाओ यह map दोनों आतों से दोनों को opposite direction में खीच के दिखा रहा हूँ जब मैंने connector को down किया उसके liver को तभी वो खुल पाया otherwise खुल भी नहीं रहा था वो तो और तोड़ने का मेरा कोई मन है नहीं हाँ I know कि build quality बहुत अच्छी है बट फिर भी क्यों ही रिस्क लेना भाई पैसा लगा है चलो दिखाता हूँ यह लो यह प्रॉब्लम अकसर हरको इसको करता है तो चलो इसका solution ही किया जाए permanent इसको हटाओ कुछ इस तरीके से बस यह connector की जो back side है यह मैंने अलग कर लिए अभ यह देखो और यह मैंने इसका round character को बस tight करना है जितना वो एस टक tight हो जाए उतना tight कर दीजे वो अपने हाप accordingly pipe की thickness के accordingly लेगा और यह re-tap यह बस दिहान रखिए कि आपकी हाथ की movement में यह washer की जो clip है यह बस ना लगे इस ऐसी direction में थोड़ा सा उसे side edge पे करके ही उसको tight करन यह बिल्कुल हो गया tight अब यह लो इसको बस down press करिए और उपर करके lock कर दीजे इसको बहुत सई चीज़ा है अब करते हैं पानी start देखा है ना परफेट अब तक तो वह वाला पुराना boss तो निकल भी जाता था कर दो